Hi friends, welcome back to my channel Gopi Tiwari. और कैसे हो आप सब? जैसा कि फ्रेंड आपको पता है गर्मी इस टाइम बहुत ज़्यादा पड़ रही है, तो यहाँ पर हम लोग का मेकअप करना बहुत ही दिक्कत हो जाती है। अगर वाटर प्रूफ है तो तो सही है, नहीं तो मेकअप उतर जाता है गर्मी की वजह से। तो यहाँ पर मैंने क्या किया है, मैं आपको no foundation no concealer makeup look आज करके दिखाने वाली हूँ। तो उसके लिए मैंने फेस वॉश करने के बाद लगाया है गुड वाइब्स का विटामिन सी का टोनर। टोनर आप ज़रूर अपनी स्किन केयर में ऐड करिएगा, बहुत ही अच्छा हो रहता है स्किन के लिए। दूसरा मैंने यहाँ पर सीरम यूज किया है। तो यहाँ पर मेरा गुड वाइब्स का 24 carat gold argan oil facial oil है, तो मैंने ये वाला सीरम लगाया है। इसको आप देख सकते हैं, लगाने के बाद चेहरे में जो हाइड्रेटेड स्किन होती है तो आप खुद ही देख सकते हैं साइन चेहरे की, और स्किन जो है हमारी चेहरे की एकदम हाइड्रेट हो जाती है। और गर्मियों में भी स्किन केयर करना बहुत ही ज़रूरी है फ्रेंड्स। उसके लिए आप कोई भी क्रीम आप चूज़ कर लीजिए अपने स्किन के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर मैंने क्या किया है, टोनर लगा लिया है और उसके बाद मैंने लगा लिया है सीरम। और देख सकते हैं आप स्किन जो है हाइड्रेट हो गई है अच्छे से। उसके बाद हम लगाएंगे मॉइस्चराइज़र। तो मैंने यहाँ पर यूज किया है लक्मे पीच मिल्क का सॉफ्ट मॉइस्चराइज़र है, बहुत ही लाइट वेट है ये, एक बहुत ज़्यादा चिपचिप ये नहीं है। तो आप इसको लगा करके देखिएगा मेरे कहने पर, आपको गर्मियों में बहुत ही सूट करेगा। All type, all all skin type का ये है, मतलब हर स्किन टाइप को ये सूट करता है, ऑयली स्किन हो या ड्राई हो या तो इस तरीके से हमने लगा लिया है मॉइस्चराइज़र। तो यहाँ पर हम फाउंडेशन और कंसीलर कुछ भी नहीं लगाएंगे, तो उसके लिए आप देखिएगा। अब हमें क्या करना है, मैंने जो स्किन केयर किया है उसको ऊपर जैसे अब ये किया है तो इससे तो आएगी स्वेटिंग, तो उससे क्या करना है, इसको लॉक करना है। तो लॉक करने के लिए हम यूज करेंगे कॉम्पैक्ट या लूज़ पाउडर। लूज़ पाउडर क्या होता है फ्रेंड्स, खुला हुआ पाउडर आता है, वो फाउंडेशन वो सॉरी कॉम्पैक्ट का ही काम करता है। तो आप देखिएगा मैंने यहाँ पर एक साइड लगाया है लक्मे ब्लू हेवन का, सॉरी ब्लू हेवन का कॉम्पैक्ट, और दूसरी साइड में लगाऊंगी ब्लू हेवन का लूज़ पाउडर। तो आप दोनों में फ़र्क देखिएगा, मैंने एक साइड कॉम्पैक्ट लगा लिया है तो आप देख सकते हैं कि कुछ भी पता नहीं चल रहा है कि यहाँ पर मैंने फाउंडेशन या कंसीलर लगाया है या नहीं लगाया है।
तो गर्मियों में क्या है, अगर हम लोग जा रहे हैं कहीं मार्केट वगैरह तो स्वेटिंग होगी तो उसके लिए आप इस ये मेकअप को ट्राई कर सकते हैं और डेली बेस पर भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं मेकअप को। तो इसलिए मैंने इस वीडियो को बनाया है क्योंकि गर्मी है तो गर्मी में क्या होता है, हम लोग को ये सोचना पड़ता है मेकअप करें या ना करें। मस्कारा मैंने यूज़ यहाँ पर नहीं किया है तो मैंने केवल काजल यूज किया है। आप आगे एंड तक वीडियो ज़रूर देखिएगा। तो मैंने यहाँ पर क्या किया है, कॉम्पैक्ट से पहले सेट कर लिया है, उसके बाद मैंने लूज़ पाउडर से, देन उसके बाद आप चेहरा खुद ब खुद देख सकते हैं, बिल्कुल भी ये फ़र्क नहीं लग रहा है कि कंसीलर या फाउंडेशन की चेहरे पर कमी है। तो यहाँ पर ये हो गया है मेरा, ये देखिए मैंने कॉम्पैक्ट से और लूज़ पाउडर से अपने चेहरे को सेट कर लिया है। तो अब क्या है, आप कॉम्पैक्ट भी लगा सकते हैं या लूज़ पाउडर लगा सकते हैं, कुछ जो भी आपका मन हो वो आप लगा सकते हैं। लूज़ पाउडर लगाने के बाद हल्का सा झाड़ दीजिएगा, और अगर ड्राई स्किन है तो हल्का हल्का लगाने से काम चल जाएगा। अगर ऑयली स्किन है तो आपको कॉम्पैक्ट बड़ी मात्रा में लगाना पड़ेगा, क्योंकि नहीं तो आपके चेहरे पर स्वेटिंग आ जाएगी। तो यहाँ पर मैंने लगा लिया है लक्मे का काजल। देन उसके बाद मैं लगा रही हूँ लिपस्टिक रेड कलर की। तो उसके बाद ये देखिए हो गई मेरी लिपस्टिक। और उसके बाद क्या है, आप हल्का सा अगर चीक्स को आप करना चाह रहे हैं, हल्का सा रोज़ ब्लश का अगर टेक्सचर देना चाह रहे हैं तो आप क्या करें, कोई भी लिप टिंट हो, हो अगर, तो उसको आप इस तरीके से, जैसे मैं लगा रही हूँ इस तरीके से आप हल्का हल्का सा लगा लीजिए और उसको फिंगर से ही ब्लेंड कर दीजिए। तो अगर आपकी इच्छा है तो, नहीं तो अदरवाइज़ ये मेकअप बहुत ही अच्छा लगता है। और अच्छा लगने के बाद ये बहुत ही गर्मियों के लिए बहुत ही अच्छा है। आप एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। तो यहाँ पर मेरा मेकअप हो गया है कंप्लीट। आप देख सकते हैं कोई भी कंसीलर फाउंडेशन न लगाने के बावजूद भी मेकअप बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो आप भी मेकअप करिएगा और लाइट वेट मॉइस्चराइज़र यूज करिएगा और मेकअप करके देखिएगा, बहुत ही अच्छा लगता है। वीडियो पसंद आए फ्रेंड्स तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। Okay, bye bye friends.